बढ़ेगी दलहन व तिलहन की सरकारी खरीद। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बीते रोज हुई आर्थिक मामलों से संबंधित मंत्रिमंडल उपसमिति की बैठक में एक अहम फैसला लिया गया है, जिसके तहत तिलहन और दलहन की सरकारी खरीदी सीमा 25 फीसद से बढ़ाकर 40 फीसद कर दी गई है। केंद्र सरकार के इस संगठन किसान महापंचायत ने स्वागत किया है, लेकिन इस फैसले को कुछ विशेष दालों को छोड़कर अन्य दालों में भी लागू करने की मांग की गई है। किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने इस संबंध में कहा है कि बैठक में तूर, उड़द और मसूर की सरकारी खरीद की सीमा 25 फीसदी से बढ़ाकर 40 फीसदी कर दी गई है, लेकिन इस संशोधन से चना, मूंग जैसी दलहन तथा सात प्रकार की तिलहन उपजों को बाहर रखा गया है। उन्होंने कहा है कि सभी की सरकारी खरीद सीमा 40 फीसदी करने की हमारी मांग है। उन्होंने कहा कि मूंग की उपज तो तैयार होकर सितंबर महीने में बाजार में आ जाएगी और मूंग का न्यूनतम समर्थन मूल्य सतहत्तर सौ पचपन रुपये है, जबकि बाजार का भाव छह हजार से कम है, तब भी इस उपज को इसमें शामिल नहीं किया गया। इससे किसानों को घाटे की संभावना बनी हुई है। वहीं किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि वर्ष 2018 में किसानों को उनकी उपजों का लाभकारी मूल्य दिलाने के नाम पर पीएम आशा आरंभ की गई थी, जिसमें dalhan tilhan के कुल उत्पादन में से 25 फीसदी से अधिक खरीदी नहीं करने संबंधी प्रतिबंध का प्रावधान किया गया था, जिससे तिलहन और दलहन की कुल उत्पादन में से पिचहत्तर फीसदी उपज MSP की परिधि से बाहर हो गई थी। वहीं 25 फीसदी खरीद में भी अधिकतम 90 दिन तक ही खरीद करने जैसे प्रावधानों के द्वारा कटौती की गई। वहीं किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि गेहूं और धान की तरह ही अन्य उपजों की सरकारी खरीद करने की हमारी मांग है। उनका कहना है कि मौजूदा समय में MSP की परिधि में 22 उपजें हैं, जिनकी खरीदी नीति भी भेदभावपूर्ण है। उन्होंने कहा कि गेहूं और धान की खरीद में मात्रात्मक कोई प्रतिबंध नहीं है। इसी के लिए अभी तक गेहूं की खरीद पंजाब, हरियाणा और मध्य प्रदेश राज्यों में कुल उत्पादन में से पिचासी फीसद तक हुई है। वहीं धान की खरीद इस वर्ष पंजाब में तो सतानवे दशमलव चार प्रतिशत हो चुकी है। इस पक्षपातपूर्ण नीति के कारण फसलों का विविधीकरण बिगड़ा हुआ है। ऐसे में उनकी मांग है कि सभी फसलों को इस दायरे में लेकर आया जाए। Bureau report, market times TV.